जब छा गया चिराग तले अंधेरा, तब खुला है चिराग पासवान का मुंह। खुल के बताया कि बंद कमरे में भाजपा के साथ क्या हुई थी डील, जदयू के खिलाफ विधानसभा चुनाव में कैसे खड़ा किया जाए लोजपा का उम्मीदवार और जदयू को पहुंचाया जाए नुकसान। मतलब भाजपा बनी थी कलयुगी राम और लोजपा को हनुमान बनाकर जदयू के लंका दहन की की गई थी तैयारी। विस्तार से बताऊंगा कलयुगी राम भक्त का चरित्र चिराग पासवान के जुबानी। जुड़े रहिए अंत तक। मैं हूं Sujeet Kumar और आप देख रहे हैं News Zara Hatke. स्वागत है आप सबों का News Zara Hatke में। और जितने भी मेरे मित्र बंधु दर्शक अभी हमारा वीडियो देख रहे हैं, सबसे पहले झट से सब्सक्राइब का बटन दबाकर बेल बटन को हिट कर दीजिए, जिससे हर अपडेट आप तक समय से पहुंचे। चलिए अब सुनाते हैं कलयुगी राम भक्त की कहानी, चिराग पासवान की जुबानी। हाल ही में लोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान, या यूं कहें बचे हुए लोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ने इंडियन एक्सप्रेस को दिए इंटरव्यू में भाजपा के साथ बिहार विधानसभा चुनाव के पहले बंद कमरे में की गई डील पर खुलकर बात की है। जी हां, खुलकर बात की है। उन्होंने साफ-साफ इंडियन एक्सप्रेस को बताया कि किस तरह से लोजपा भाजपा के द्वारा हुई थी इस्तेमाल 2020 के बिहार विधानसभा चुनाव में। उन्होंने इंडियन एक्सप्रेस को बताया कि सब कुछ भाजपा के साथ बंद कमरे में तय किया गया था और जिस बैठक में भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव बी एल संतोष, भाजपा अध्यक्ष J P Nadda और गृह मंत्री Amit Shah भी मौजूद थे, जहां लोजपा का बिहार विधानसभा चुनाव में अकेले उतरने के प्लान में ये सब एक साथ शामिल थे। इन सब की मौजूदगी में स्पष्ट तौर पर तय किया गया था कि हम 15 सीटों पर चुनाव नहीं लड़ सकते, इसलिए भाजपा का करीब 135 सीटों पर लड़ने के फैसले पर इन सब लोगों ने मुहर लगाई थी, जिसमें सभी सीटें जदयू के खिलाफ वाली होंगी, जबकि कुछ सीटों पर भाजपा के साथ फ्रेंडली फाइट भी कर सकते हैं जहां लोजपा की पहले से सिटिंग थी। जी हां, जहां पहले से लोजपा के विधायक थे या लोजपा जहां पर पिछले चुनाव में अच्छे पोजीशन पे रही थी, अच्छा परफॉर्म की थी। साथ ही यहां यह भी तय हुआ था कि उस बंद कमरे में जहां यह भी तय हुआ था कि चुनावी प्रचार के दौरान ना हम आपके खिलाफ खुले मन से कुछ बोलेंगे और ना आप हमारे खिलाफ कुछ बोलेंगे।
ये थी हम दोनों के बीच की डील। ये शब्द थे चिराग पासवान के। उन्होंने आगे बताया कि जब भाजपा ने उन्हें वोट कटवा बोला तो उन्हें बहुत दुख हुआ, क्योंकि चिराग वही कर रहे थे जो मीटिंग में फैसला लिया गया था। चिराग के अनुसार 135 सीटों पर लड़ने के फैसले में न केवल लोजपा की बिहार में विस्तार करने में उन्हें मदद मिली, बल्कि अगर वो सभी 243 सीटों पर उन्होंने चुनाव लड़ा होता तो आज बिहार में एक अलग सरकार होती। 135 सीटों में 135 सीटों में मुझे 6% वोट मिले। अगर मैं अभी मैं सभी 243 चुनाव पर चुनाव लड़ता तो मुझे 10% से अधिक वोट मिलते और इससे भाजपा को भी नुकसान होता। छह सीटें जहां पर भाजपा लड़ रही थी, जहां पर चिराग पासवान की पार्टी के लोग खड़े थे, छह सीटों पर जहां लोजपा और भाजपा दोनों लड़ी, भाजपा दो, दो में हार गई। अगर उन सीटों पर लोजपा का उम्मीदवार नहीं होता तो भाजपा वहां से भी निश्चित तौर पर जीतती। अगर लोजपा 243 सीटों पर चुनाव लड़ती तो इससे नुकसान पूरे एनडीए का होता और राज्य में आज दूसरी सरकार होती। ये कहना था चिराग पासवान का। मतलब चिराग के स्टेटमेंट से ये साफ तौर पर प्रतीत होता है कि कैसे अपने आप को सबसे बड़ा देशभक्त बताने वाली पार्टी भाजपा अंग्रेजों की थ्योरी फूट डालो और शासन करो पर अमल करते हुए अपने सहयोगियों की पीठ में छुरा घोंप रही है। कमाल का याराना निभा रही है कलयुगी राम भक्त अपने हनुमान के साथ, क्योंकि चिराग पासवान अपने आप को भाजपा का हनुमान कहते थे। ये सबक है बाकी सहयोगियों के लिए भी कि आंख कान खुले रखें, वरना पता चला छुरा आपकी तरफ भी ना कहीं मुड़ जाए। वैसे चिराग पासवान ने Narendra Modi के प्रति अभी भी अपना विश्वास व्यक्त किया है, लेकिन साथ ही कड़े शब्दों में यह भी कहा है कि मैं इस विश, इस विश्वास को एक तरफा नहीं रख सकता। अगर भाजपा मुझे लगातार एक कोने में धकेलती रहती है तो हाँ, पार्टी पर निर्भर करेगा कि वह विकल्प तय करे और तय करे कि आगे क्या होना चाहिए। इस पर पार्टी फैसला करेगी। राजद के साथ गठजोड़ के मामले में उन्होंने कहा कि राजनीति में कुछ भी ना नहीं होता है, मतलब उन्होंने दूसरी तरफ इशारा भी किया है। लेकिन लोजपा के टूट के बीच एक अच्छी बात हुई है कि चिराग के लिए कि आज तक लोजपा पर लग रहे समाजवाद से परिवारवाद के आरोप से वो मुक्ति पा सकते हैं। पूरी पार्टी में सबसे ज़्यादा पद पर परिवार के लोग ही मौजूद थे। ये टिकट बंटवारे में भी ऐसा लगता था जैसे ये पासवान एंड फैमिली की के लिए टिकट बंटवारा हो रहा है, लेकिन परिवारवाद की परिभाषा चाचा भाई सब अलग हो चुके हैं।
अब वापस जमीनी स्तर से काम शुरू कर समाजवाद की नई परिभाषा गढ़ी जाए और लोजपा नए रंग में सूबे की जनता के लिए नया सब्स्टिट्यूट बनकर एक मिसाल कायम करे। तो ये आप देख रहे थे News Zara Hatke, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और हाँ, अपने दोस्तों के साथ साझा करने के लिए इसे शेयर करें। साथ ही अगर आपको अपनी बात हम तक पहुंचानी हो या आपका कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। और साथ ही जो मित्रगण, जितने दोस्त या जो भी दर्शक इस वीडियो को देख रहे हैं लेकिन अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल बटन ज़रूर हिट कीजिएगा। इससे हमारा हर अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।